Crime Patrol का काम जुर्म को बढ़ावा देना नहीं, बल्कि जुर्म से सबको आगाह करना है। हमारा उद्देश्य किसी की भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है, लेकिन सच्चाई से रूबरू कराना हमारा फर्ज है। किस्से कहानियों में आज हम बात करेंगे एक ऐसे अपराधी की जिसके कई रूप थे, लेकिन सभी रूपों में एक आम बात थी, वो थी अपराध करना। आज बात करेंगे उत्तर प्रदेश के गैंगस्टर देवपाल राणा की, जो कभी पुलिस में सिपाही हुआ करता था, लेकिन उसके मंसूबे देश की रक्षा करना कभी नहीं रहा, क्योंकि उसे तो जरायम की दुनिया में अपना नाम कमाना था। बतौर खाकी, बतौर मुजरिम उसने कई अपराधों को अंजाम दिया। दरअसल देवपाल जरायम की दुनिया में आने से पहले उत्तराखंड पुलिस में सिपाही के पद पर तैनात था, लेकिन जैसा हमने आपको बताया कि उसका मंसूबा हमेशा ही जुर्म रहा, इसलिए उसने नौकरी के दौरान रहते अपराधों को अंजाम देना शुरू कर दिया था, जिसके चलते उसे नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। देवपाल राणा सहारनपुर के बड़गांव थाना क्षेत्र में बड़ेड़ी मजमता गांव का रहने वाला था। जरायम की दुनिया में पहली बार देवपाल राणा का नाम साल 2002 में सामने आया। हरिद्वार जिले के थाना मंगलौर क्षेत्र में हुई एक लूट के मामले में देवपाल राणा के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की गई। देवपाल राणा उन्नीस सौ पचानवे में 40वीं वाहिनी पीएससी हरिद्वार में कांस्टेबल के पद पर कार्यरत था। पुलिस की नौकरी करते समय सुनार के साथ लूटपाट की घटना में देवपाल का नाम उजागर हुआ। इसके बाद उसने सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर के अलावा हरिद्वार जिले में कई घटनाओं को अंजाम दिया था। देवपाल राणा को कई आपराधिक घटनाओं में शामिल होने के चलते बाद में उसे पुलिस की नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया था। इसके बाद देवपाल राणा जरायम की दुनिया में ऐसे कूदा, फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उसने जुर्म की दुनिया में कदम रखते ही एक के बाद एक कई बड़ी वारदातों को अंजाम देना शुरू कर दिया। धीरे धीरे उसका नाम जुर्म की दुनिया में तेजी से पूरे इलाके में फैलने लगा। देवपाल राणा इसके बाद कुख्यात अपराधी संजीव जीवा के संपर्क में आया, जिसके बाद उसकी जरायम की दुनिया में जुर्म की रफ्तार और तेज हो गई और उसका नाम अब अवैध वसूली, लूटपाट, हत्या और अपहरण के मामलों में आने लगा। उस पर इन जघन्य अपराधों के कई मुकदमे दर्ज हुए। उसका नेटवर्क अब पश्चिमी यूपी से उत्तराखंड तक खड़ा हो चुका था।
दोनों राज्यों में कई आपराधिक घटनाओं में उस पर कई मुकदमे भी दर्ज हुए। मुकदमों की बात करें तो देवपाल राणा पर छह मुकदमे हरिद्वार जिले में, पांच मुकदमे मुजफ्फरनगर में और पांच मुकदमे सहारनपुर में नामजद थे। तारीख 5 अगस्त 2014, इस दिन घटी एक आपराधिक घटना ने देवपाल राणा के नाम को जुर्म की दुनिया में और भी ज्यादा मशहूर कर दिया। इसी दिन उत्तराखंड के रुड़की उप कारागार में गैंगवार हुई, जिसमें देवपाल राणा भी शामिल था और इसके बाद तो जुर्म की दुनिया में वो अलग पहचान बनाने में कामयाब हुआ। दरअसल रुड़की उप कारागार में देवपाल राणा ने अमित भूरा, सुशील चौधरी, अजीत विश्वास उर्फ विशु के साथ रुड़की जेल में बंद कुख्यात अपराधी विनीत शर्मा उर्फ चीनू पंडित पर जानलेवा हमला करने की साजिश रची थी, जिसके बाद रुड़की जेल के बाहर जमकर गोलियां बरसाई गई। इस हमले में कुख्यात चीनू पंडित तो बाल बाल बच गया था, लेकिन इस गोलीकांड में कुख्यात चीनू पंडित के तीन साथी मारे गए थे। उप कारागार में हुई इस गैंगवॉर का मुकदमा रुड़की के थाना गंगनहर में दर्ज है। बताया जाता है कि देवपाल राणा ने चीनू पंडित पर हमले की साजिश कुख्यात अपराधी सुनील राठी के इशारे पर की थी। देवपाल राणा ही इस मुकदमे का मुख्य आरोपी था। सरेआम हुई इस गोलाबारी में पुलिस के जवान समेत कुल छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। कुछ दिनों बाद कुख्यात अमित भूरा दिसंबर 2014 को पुलिस कस्टडी से फरार हो गया। बताया जाता है कि भूरा की फरारी में भी देवपाल राणा का हाथ रहा और बाद में इसने भूरा की छिपने में मदद की। देवपाल राणा की जिंदगी में एक ट्विस्ट आया और उसे जराइम की दलदल से बाहर आने का एक मौका भी मिला। जुर्म की दुनिया में बादशाहत कायम करने के बाद वो राजनीति में हाथ आजमाना चाहता था। देवपाल की पत्नी नानौता ब्लॉक से प्रमुख बनी तो देवपाल राणा राजनीति में आ गया। उसके अरमानों ने हिलौरे मारे और उसने विधानसभा चुनाव में अपनी किस्मत बसपा से आजमानी चाही, लेकिन टिकट नहीं मिलने से वो 2002 और 2007 में हरिद्वार जिले से बसपा के टिकट पर चुनाव नहीं लड़ पाया। वहीं दूसरी ओर देवपाल राणा का कई मामलों में जेल जाना और जमानत पर बाहर आने का सिलसिला लगातार जारी रहा, लेकिन आपराधिक इतिहास ने देवपाल का पीछा नहीं छोड़ा और राजनीति में कदम रखते ही विवादित संपत्तियों के लेन देन के विवादों को लेकर इसकी संजीव उर्फ जीवा से ठन गई। इसके बाद देवपाल राणा को अपनी जान का खतरा सताने लगा और फिर वो सुशील चौधरी उर्फ सुशील मीरकपुर के माध्यम से सुनील राठी के संपर्क में आ गया। इस सब के चलते वो किसी तरह नेता तो बन गया, लेकिन अपने प्रतिद्वंदी ऋषिपाल राणा के सामने चुनाव में हार गया।
चुनाव में हारने के बाद देवपाल राणा की भूख राजनीति में कम होने की जगह बढ़ गई और राजनीतिक भूख बढ़ने के साथ उसकी चुनावी रंजिश भी बढ़ने लगी। क्या चुनावी रंजिश उसे एक बार फिर जुर्म करने को मजबूर कर रही थी? क्या नए आपराधिक गुरु सुशील राठी से उसे कोई फायदा मिलने वाला था? क्या देवपाल राणा हमेशा ही जुर्म को अलविदा कहने वाला था, या फिर देवपाल राणा के मन में कुछ और ही चल रहा था? सब कुछ आपको बताएंगे अगले एपिसोड में। तब तक आप बने रहिए Crime Patrol के साथ।